Hello everyone, welcome to 3DXMentor. First of all introduction. मेरा नाम है Tasawar Aijaz और मेरे इस चैनल 3DXMentor पर आप कंप्लीट 3d animation सीखोगे, जिसमें आप 3D models बनाना सीखोगे, कार्टून करैक्टर्स बनाना सीखोगे, कार्टून करैक्टर्स को एनिमेट करना सीखोगे और एक high quality 3D animated video कैसे बनाते हैं डिटेल से सीखोगे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये बताता हूँ कि ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है कि आपने दो चार 3d animation के टॉपिक के ऊपर वीडियोस देखी और आपको 3d animation आ गई, और ऐसा भी पॉसिबल नहीं है कि आपने 3d animation का एक तीन घंटे का Complete Course देखा और आप 3d animation के मास्टर बन गए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता हूँ कि मैंने 3d animation कैसे सीखी और आपने 3d animation कैसे सीखनी है, क्या सही तरीका है और कितना वक्त लगेगा आपको 3d animation सीखने में, इस बारे में भी बात करेंगे। देखो, 3d animation कोई आम स्किल नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि ये बहुत मुश्किल है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये बहुत आसान है। जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि आज के टेक्नोलॉजी के दौर में जब भी हमने कुछ नया सीखना होता है तो सबसे पहले हम यूट्यूब पर ही सर्च करते हैं और सीखते हैं। नो डाउट कि यूट्यूब पर सीखने वालों के लिए बहुत सारा कंटेंट मौजूद है, इसलिए मैंने भी जब 3d animation सीखने की शुरुआत की तो स्टार्टिंग में मैंने यूट्यूब पर ही सर्च किया, लेकिन हंड्रेड्स ऑफ वीडियोस देखने के बाद भी कुछ ख़ास समझ में नहीं आया। आफ्टर this मैंने कुछ पेड कोर्सेज बाय किए, लेकिन उन कोर्सेज में भी कुछ ना कुछ मिस होता रहा। जो चीज़ें मुझे मिस लगती थीं उनको मैं गूगल करता रहा और प्रैक्टिस कर कर के सीखता रहा। सो हज़ारों घंटे इस फील्ड में स्टडी करने के बाद, इस फील्ड में प्रैक्टिस करने के बाद मैंने इस चैनल 3DXMentor की शुरुआत इसलिए की है ताकि जो कुछ मैंने मुश्किल से सीखा वो सब कुछ मैं आपको आसानी के साथ सिखा सकूं। देखो, अगर तो आप सच में 3d animation सीखने में इंटरेस्टेड हो तो मेरे इस चैनल को आप अभी से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको 3d animation ऐसे तरीके से सिखाऊंगा कि जिसको अभी 3D की ज़रा सी भी नॉलेज नहीं है वो भी 3d animation को आराम से सीख जाएगा। और अगर मेरे स्टूडेंट्स में से कोई भी किसी बात को समझ नहीं सका या किसी कॉन्सेप्ट को समझने के बाद उसे कोई भी प्रॉब्लम आई तो मेरी पर्सनल सपोर्ट भी मैं अपने स्टूडेंट्स को दूंगा। कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करना है, किस सॉफ्टवेयर को हम स्टार्टिंग में यूज़ करेंगे और आगे चल के किस काम के लिए हम कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ करेंगे, सॉफ्टवेयर्स को डाउनलोड कैसे करना है, इंस्टॉल कैसे करना है, करेक्टर एनिमेशन के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर ईजी और बेस्ट है, कंप्लीट डिटेल के साथ स्टेप बाय स्टेप वक्त आने पर मैं इस चैनल के ज़रिए आपको डिटेल से गाइड करता रहूँगा। इस 3d animation के कोर्स में मेरी आपसे सिर्फ पाँच Demands हैं।
नंबर वन, आपने किसी भी वीडियो को स्किप नहीं करना, क्योंकि अगर आप लेसन्स को स्किप करोगे तो आप 3D को सही से नहीं सीख पाओगे। नंबर टू, वीडियोस के एक सेकंड के सेक्शन को भी आपने फॉरवर्ड नहीं करना, क्योंकि क्या पता जिस सेक्शन को आप फॉरवर्ड करो काम की बात उसी सेक्शन में हो। दूसरी बात ये कि मेरी सारी वीडियोस एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहेंगी, इसलिए अगर आप वीडियोस को स्किप करोगे तो चांसेस हैं कि नेक्स्ट लेसन्स आपकी समझ में ना आएँ। नंबर थ्री, अगर आपको मेरी वीडियो में किसी भी बात की समझ नहीं आती तो परेशान होने के बजाय कमेंट्स में आप मुझसे क्वेश्चन ज़रूर पूछो, I will definitely answer you. But अगर आपको सारी वीडियो समझ आती है और मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक करना और सब्सक्राइब करना ज़रूरी है। नंबर फोर, इस 3d animation course की एक वीडियो देखने के बाद जितना काम मैं आपको एक वीडियो में सिखाता जाऊंगा उसकी प्रैक्टिस आपने ज़रूर करनी है। चाहे छोटी सी छोटी चीज़ ही मैं आपको क्यों ना सिखाऊं, प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। सिर्फ देखते रहने से और प्रैक्टिस ना करने से आप कभी भी 3d animation नहीं सीख पाओगे। इसलिए कोर्स की एक वीडियो देखने के बाद उस वीडियो की हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिस करो और आफ्टर प्रैक्टिस अगली वीडियो देखो। नंबर फाइव, ये जो चार पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, अगर इनमें से एक पॉइंट भी आप मिस करोगे तो आपको लॉस ये होगा कि आपको मेरी न्यू वीडियोस की बिल्कुल भी समझ नहीं आएगी। इसलिए अगर 3d animation सीखनी है तो ख़ुद के साथ खुद ही सिंसियर होना पड़ेगा। I repeat, never skip the lessons, never forward the videos. Practice करना ज़रूरी है और चैनल से सीखने को मिले तो लाइक और सब्सक्राइब कर देना। मेरी आज की वीडियो में आपने जाना 3DXM चैनल पर आप क्या-क्या सीखोगे, मैंने 3d animation कैसे सीखी और आप 3d animation को ईजीली कैसे सीखोगे, और वो कौन से पांच पॉइंट्स हैं जिन पर अमल करना ज़रूरी है अगर आपने 3d animation सीखनी है तो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ स्टूडेंट्स कैटेगरी शेयर करूंगा और इस 3d animation course को शुरू करने से पहले क्या-क्या इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है जो आपके पास होनी चाहिए उस बारे में भी बात करेंगे।